हाय फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों, आज हम एक उदाहरण के माध्यम से हम सब एक बहुत अच्छी सीख लेंगे, एक बहुत अच्छी प्रेरणा लेंगे। तो आइए हम उस उदाहरण से प्रेरणा लेने की कोशिश करेंगे अपने जीवन में। तो दोस्तों, एक भंवरा होता है और एक गोबर का कीड़ा रहता है। तो भंवरे ने किसी कारण से जो गोबर का जो कीड़ा रहता है उससे मित्रता हो जाती है दोनों की, और बहुत अच्छी मित्रता हो जाती है। तो उसके बाद एक दिन गोबर का जो कीड़ा रहता है उसको गोबरेला बोलते हैं हम लोग। तो गोबरेला ने भंवरे को अपने यहाँ भोजन पर बुलाया। अरे मित्र, कल आपको मेरे यहाँ भोजन पर आना है। तो जो bhanwra रहता है, तो भंवरे ने कहा, ठीक है मित्र, मैं कल भोजन के लिए आपके घर पर आऊँगा, आपके यहाँ आऊँगा। तो जैसे ही दूसरा दिन आता है तो bhanwra जो रहता है वो गोबर के यहाँ भोजन के लिए जाता है। तो भोजन के लिए जैसे ही पहुँचता है वहाँ पर bhanwra, तो गोबर का जो कीड़ा रहता है, गुबरेला जिसको कहते हैं हम लोग, तो उसके पास भोजन खिलाने के लिए क्या है? तो भंवरे ने बोला, अरे मित्र, बहुत जोर से भूख लगी है, भोजन परोसो जल्दी। तो जो गोबर का कीड़ा जो रहता है उसने गोबर की कुछ गोलियाँ बनाई और भंवरे के सामने परोस के रख दी। अरे मित्र, ये लो, भोजन करिए। तो भंवरे ने उस मित्रता के कारण कि ये हमारा मित्र है, मैंने इसको मित्र बनाया है, इसको स्वीकार किया है, तो bhanwra वो गोबर की जो गोलियाँ थीं उनको बड़े चाव से और प्रेम से खाने लगा। भोजन करने के बाद भंवरे के हृदय में एक विचार आता है कि क्यों ना हम अपने मित्र को एक दिन अपने यहाँ भोजन करने के लिए बुलाएँ। तो उसी वक्त भंवरे ने गोबर के कीड़े को, अपने मित्र को अपने यहाँ भोजन के लिए निमंत्रण दे दिया। तो जैसे ही दूसरा दिन लगता है तो गोबर का जो कीड़ा था तो वो पहुँचता है भंवरे के यहाँ। अब bhanwra तो भाई फूलों में रहने वाला जीव है, जंतु है।
तो जैसे ही गोबर का कीड़ा फूलों के अंदर जैसे ही पहुँचा तो भंवरे ने फूलों का रस जो होता है, वो गोबर के जो गोबर का जो कीड़ा रहता है, गुबरेला बोलते हैं जिसको, उसके सामने फूलों का रस रख दिया। और भंवरे ने कहा, अरे मित्र, लीजिए, ये फूलों का जो रस है, इसको स्वीकार करें और भोजन करें। तो जो गोबर का कीड़ा होता है, उसने रस को पिया, अनेक प्रकार के फूलों का रस पिया। और अब जिस गोबर के कीड़े को भोजन किस प्रकार का वो करता है और फिर उसको फूलों का जो रस रहता है जो, उसको पीने को मिले तो कैसी अनुभूति प्राप्त होगी, तो ये तो आप हम समझ ही सकते हैं। तो भंवरे ने फूलों का रस पिलाया और गुरबे, गुबरेला जो है उसने रस को स्वीकार किया, पिया। तो गुबरेला जो कीड़ा था गोबर का, उसे बड़ा आनंद आया। तो उसके हृदय में एक विचार आया कि क्यों ना आज मैं अपने मित्र के यहीं रुक जाता हूँ। तो जैसे ही वो ये विचार करता है तो वो अपने मित्र भंवरे से बोलता है कि मित्र, आज मेरे हृदय में विचार आ रहा है कि आज मैं आपके यहाँ नींद लूँगा, यहीं सोऊँगा। तो भंवरे ने कहा, ठीक है मित्र, आप आराम से अपनी नींद पूरी कीजिए और तब तक मैं भ्रमण करके आता हूँ। तो कीड़े ने कहा, गुबरेले ने कहा, ठीक है मित्र, मैं यहाँ सो रहा हूँ। और bhanwra निकल जाता है भ्रमण के लिए अपने। तो जैसे ही सुबह होती है तो इतने में माली आता है और माली जिस फूल के अंदर गुबरेला जो कीड़ा था वो सो रहा था, उस फूल को माली ने तोड़ा और तोड़ करके मंदिर में ले गया। वहाँ जो पुजारी जी थे उनको दे दिया। पुजारी जी चले तो उन फूलों को महादेव जी के चरणों में समर्पित कर दिया। तो कुछ टाइम बाद जो कीड़ा था उसकी नींद खुलती है। तो जैसे ही उसने देखा, अरे मैं इधर कहाँ आ गया हूँ बगिया में से। तो पुजारी जी ने कहा कि अरे आप भोले बाबा शंकर भगवान के चरणों में आप विराजमान हैं, तो गुबरेला जो था उसके हृदय में विचार आया कि आज भोले बाबा के चरणों में मुझे स्थान मिला, ये तो बड़ी कृपा है उनकी। फिर भंवरा जो गुबरेला था वो फिर से जाकर के फूलों में, फूल में सो गया। सोने के बाद संध्या काल की जो आरती होती है, आरती होने के बाद।